Madhyakalin Bharat के इतिहास का तीसरा वीडियो। पिछले वीडियो में महमूद गजनी को पढ़ा था। महमूद गजनी के बाद के उत्तराधिकारी गजनी साम्राज्य को नहीं संभाल पाए और इसी साम्राज्य क्षेत्र में एक गौर प्रदेश हुआ करता था। इसी गौर प्रदेश में एक नए वंश का उदय होता है जिसे हम संसवानी वंश से जानते हैं और इसी संसवानी वंश के मोहम्मद गौरी एक महत्वपूर्ण शासक जिसने भारत पर कई आक्रमण किए। तराइन में लड़ा गया पृथ्वीराज चौहान के अगेंस्ट युद्ध प्रमुख है। लेकिन मोहम्मद गौरी को समझने के पहले भारत की उस समय की स्थिति को जानना ज़्यादा जरूरी है। तो आइए समझते हैं। Harshvardhan के बाद भारत कई छोटे-छोटे राज्यों में टूट जाता है। समय है छह सौ सैंतालीस एडी। Harshvardhan के मृत्यु के बाद उत्तर पश्चिम भारत में नए शासक उभर कर आते हैं जो राजपूत कहलाएं और सातवीं शताब्दी से बारहवीं शताब्दी खासकर उत्तर भारत में राजपूत काल के रूप में हम जानते हैं। दक्षिण भारत के भी प्रमुख शासक थे जिसमें मान्यखेत महाराष्ट्र में राष्ट्रकूट, वातापी के चालुक्य, कांचीपुरम तमिलनाडु में पल्लव, फिर पल्लव के बाद चोल आते हैं, मामलापुरम वाला क्षेत्र और मदुरै के पांडे प्रमुख हैं। पुष्यभूति वंश थानेश्वर वाला पार्ट, मौखरी वंश कन्नौज, बंगाल पहले पाल फिर सेन वंश का होता है। राजपूतों में गुर्जर प्रतिहार वंश गुजरात वाले पार्ट में, फिर गुर्जर प्रतिहार के बाद सोलंकी या इसे ही चालुक्य वंश भी जानते हैं। दिल्ली के चौहान, बुंदेलखंड के चंदेल, मालवा के परमार वंश, यहीं के राजा भोज जिनकी राजधानी धार नगरी थी। अब सवाल ये उठता है राजपूत कौन थे? राजपूत के उदय के संबंध में कई इतिहासकारों में मतभेद है। विदेशी इतिहासकार राजपूतों को विदेशी जातियों से संबंधित बताते हैं, वहीं भारत के इतिहासकार राजपूतों को क्षत्रिय या आर्यों से जोड़ते हैं। प्राचीन इतिहास में कई विदेशी आक्रमण आए, उन्हीं में से कुछ भारत में बस गए जो आगे चलकर राजपूत कहलाए, ऐसा मानना है विदेशी इतिहासकारों का, जिसमें कर्नल जेम्स टॉड एक इतिहासकार ने सीथियन जाति जो प्राचीन भारत के आक्रमणकारी के रूप में भारत आते हैं फिर यहाँ बस जाते हैं, वही आगे चलकर राजपूत कहलाएं। फिर स्मिथ के अनुसार प्राचीन भारत के ही शकों और कुषाण जो प्राचीन भारत में भारत आते हैं वही आगे चलकर राजपूत कहलाएं। भारत के एक इतिहासकार, फेमस इतिहासकार गौरीशंकर हीराचंद ओझा के अनुसार राजपूत क्षत्रिय और आर्यों के बाद बताया जाता है। प्राचीन के क्षत्रिय जातियां ही बाद में चलकर राजपूत कहलाएं, ऐसा मानना है जी एच ओझा जी का। चंद्र बरदाई पृथ्वीराज थ्री के दरबारी इतिहासकार थे। ये अपने पुस्तक में अग्निकुंड से राजपूतों की उत्पत्ति बताते हैं।
जहां ऋषि वशिष्ठ के माउंट आबू में एक यज्ञ होता है, उस यज्ञ के दौरान राजपूतों का जन्म होता है। अग्निकुंड के सिद्धांत से चार राजपूत जातियों का उदय होता है: गुर्जर प्रतिहार, चौहान, परमार, चालुक्य जिसे सोलंकी भी कहते हैं। लेकिन एक बहुत बड़ा वर्ग इसे काल्पनिक स्टोरी के रूप में देखता है और कुछ नहीं। अब पुराने स्टोरी को अगर हम कनेक्ट करें, जो दो वीडियो हमने Medieval history के अपलोड हुई है, उस स्टोरी को कनेक्ट करें तो ये वही दौर है जब इस्लाम का उदय हो चुका था, जब अरब के क्षेत्र से इस्लाम का भारत में प्रवेश हो रहा था। चौहान का शासक अजमेर से दिल्ली तक का क्षेत्र माना जाता था। हालांकि दिल्ली की स्थापना Tomar vansh के द्वारा होती है, लेकिन Tomar vansh से चौहानों का संबंध था। चौहान का ननिहाल दिल्ली के Tomar vansh से जानते हैं। और उसके बाद एक गढ़वाल वंश कन्नौज क्षेत्र में, जहां जयचंद इस वंश का शासक था। तो यहाँ तक समझने के बाद अब मोहम्मद गौरी को समझना आसान हो जाएगा, क्योंकि मोहम्मद गौरी के आने के बाद तराई का दो युद्ध होता है और जयचंद की क्या भूमिका रहती है इस पूरे युद्ध में, और कैसे मोहम्मद गोरी यहाँ पर एक दिल्ली सल्तनत पे कुतुबुद्दीन ऐबक को स्थापित करता है और दिल्ली सल्तनत यहाँ से स्टार्ट हो जाता है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम आगे की घटना को विस्तार से पढ़ेंगे।
कुतुबुद्दीन ऐबक मोहम्मद गोरी का दास था, इसीलिए दिल्ली सल्तनत को स्लेव डायनेस्टी भी कहते हैं।
अगर ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। पाँच मिनट में उस समय की भारत की स्थिति और राजपूतों का उदय को हमने समझा। तो ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।